question number 5 question number 5 में क्या बता है ratio है a ratio b is equal to 3 ratio 1 and b ratio c is equal to 5 ratio 1 क्या देखो a ratio b is equal to 3 ratio 1 and b ratio c is equal to 5 ratio 1 तो यह दो है न a cube upon 15 b square square cube और a square minus sorry a square upon 7 b c k में value find करने सबस्वेल देखो जो ratio दिया है न उसको हमलोग परे solve करते a ratio b is equal to 3 ratio 1 so a upon b is equal to 3 upon 1 now a is equal to 3 b a1 जा a b into 3 3 b now b ratio c is equal to 5 ratio 1 b ratio c is equal to 5 ratio 1 cross multiply b1 जा b is equal to 5 into c 5 c मतले b की value के 5 c ध्यान दो हाँ देखो a is equal to 3 b and b की value के है 5 c so a is equal to 3 b के जगा पे 3 into 5 c आ सकता है why? because b is equal to 5 c so 3 into 5 c is equal to 15 c 3 into 5 c is equal to 15 c right now अभी हम लोग को value solve यह करेंगे a cube upon 15 b square c मतलब 15 c cube upon 15 into 5 c square into c यहाँ पे यहाँ पे इस ब्रैकेट का cube है a cube upon 15 b square c the whole bracket cube is equal to 15 c cube 15 into 5 c square into c the whole bracket cube right value brought के na a और b का now 15 c cube मतलब 15 into 15 into 15 3 बार आएगा और c cube मतलब c into c into c डैरेक्ट रहाँ लोग कर सकते हैं लेकिन तुम लोग को समझने करें बिने क्या किया है इसको spread किया 15 into 15 into 15 into 15 into c into c into c now 15 into 5 c square मतलब 5 c into 5 c into c याद रखो क्या लेका है 15 into 5 c into 5 c into c now 15 बंजा 15 बंजा 5 1 बंजा 15講 बच्चा क्या है यापर इसHmm sitzen पर बिंटकर तरखक की रहा है यहाँ पर जरीम सी कट हो गया यहाँ पर सी बच्च यापर तो सी सी कट सी सी कॉट सब कर रहां कर बच्चा क्या है 3 into 3 the whole bracket cube 3 into 3 the whole bracket cube so 9 cube 3 into the 9 9 का cube क्या आता है 729 क्या अंसर आया 729 final answer is 729 second sum देखो a square upon 7bc is equal to a मतलब 15c square upon 7 into 5c into c यहाँ पर भी देखो 15 into 15 c into c 7 into 5 c into c c cancer c c cancer 5 बच्चा क्या 15 3 बच्चा क्या 15 3 बच्चा 45 upon 7 आया समझ में वापस देखो 15 into 15 into c into c divide by 7 into 5 c into c यह c और यह c कट हो गया यह c और यह c कट हो गया देखो यह भी multiplied में है न राइट तो यह कट हो सकता है 5 बच्चा क्या 15 3 बच्चा क्या 15 3 बच्चा 15 3 बच्चा क्या 15 3 बच्चा 45 and upon 7 आया समझ में ओके राइट डाउन दिल चब से सी नाव सिफ्थ क्वेस्चन जो है थोड़ा ध्यान से सुनो डेसिमल में सब मल्टिपले क्वेस्चन में थोड़ा ध्यान दे रावाटे तुम लोंको रूट 0.04 इंटू 0.4 इंटू A इस इकल टू 0.4 इंटू 0.04 इंटू रूट B यह दिया है अब लोगों को find करना है A upon B क्या find करना हम लोगो A upon B सबसे बेले रूट 0.04 इंटू 0.4 इंटू A इस इकल टू as इस लिखा हम लोग ने squaring on both side दोनों side में squaring करने से क्या होगा देखो यह root हट जाएगा यहाँ पर 0.4 का क्या होगा 0.16 0.04 का क्या होगा 0.0016 दो squaring मतलब क्या होगा 2 बार होगा ना multiply तो 2 0 हैंग यहाँ पर 0 0 और 4 का 16 इंटू root B का या B अब A upon B तो B यहाँ पर आएगा और A जो नंबर सो यहाँ पर आएगे that is 0.16 0.0016 divided by 0.04 into 0.4 इन दोनों को multiply किया इन दोनों को multiply करने के बाद क्या मिला 0.016 क्या मिला 0.016 जो 0.16 into 0.0016 divided by 0.016 समझ भी ना सब 0.0.0 confused होगे होगे ध्यान से सुनो यह जो नंबर से as this उपर से लिए उन दोनों को multiply किया तो answer है 0.016 right it is given अब अगर तुम इससे 1000 से डिवाइड करोगे तो यह क्या हो जाएगे 16 और यह क्या हो जाएगे 0.016 क्या हो जाएगे 0.016 right तो अगर तुम 16 से से डिवाइड करोगे तो आगे न आंसर आएगा 0.1 देख यह 0.16 ऐसे रहेंगे और इससे यह नंबर से इसको डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा 0.1 क्याएगा 0.1 इन दोनों को वापस multiply करने के बज़त क्या मिला 0.016 क्या मिला 0.016 अब देखो इसको 1000 से multiply किया यह पर denominator में 1 है न right तो 1 को 1000 से और 0.016 को भी 1000 से multiply किया तो अंसर आएगा 16 अपॉन 1000 क्या अंसर आएगा 16 अपॉन 1000 समझ मैं है फिर A अपॉन B इस इकॉल टू 8 इन्टू 2 8 इन्टू 125 8 इन्टू 2 8 इन्टू 125 तो 8 8 कैंसर हुआ तो final अचर है 2 अपॉन 125 क्या अंसर है 2 अपॉन 125 तो A रेशो B क्या आता है A रेशो B इस इकॉल टू 8 सॉरी 2 रेशो 125 क्या अंसर 2 रेशो 125 क्या अंसर क्या अंसर क्या अंसर 7th and last question is X plus 3 रेशो X plus 11 is equal to X minus 2 रेशो X plus 1 पहरे एज़ इस लिखा solution के बाद फिर देखो इसको ऐसे लिखा इस फर्म में लिखा X plus 3 अपॉन X plus 11 is equal to X minus 2 upon X plus 1 फिर cross multiply किया X plus 3 X plus 1 is equal to X plus 11 into X minus 2 X into X X square X into 1 3 into X 3 X रेशो रेशो X into 1 X 3 1 जा 3 नहीं समझ में देखो X into X X square X into 1 X 3 into X 3 X 3 बन्जा 3 यहाँ पर भी देखो X into X X square X into minus 2 minus 2 X 11 into X plus 11 X 11 into minus 2 minus 22 X square यहाँ पर यहाँ पर यहाँ तो minus हुझेगा दोनों को cut कर दिया 3 X plus X 4 X plus 3 is equal to minus 2 X plus 11 X 9 X minus 22 9 X यहाँ पर minus हो गया 4 X minus 9 X is equal to minus 22 minus 3 राइग नहीं 3 यहाँ पर plus यहाँ पर minus हो गया so 4 X minus 9 X minus 5 X is equal to minus 25 minus 22 minus 3 minus 25 minus 1 is going to cancel 5 X is equal to 25 and X is equal to 25 divided by 5 X is equal to 25 divided by 5 X is equal to 5 5 बन्दा 5 5 पर यहाँ पर 25 आए दोनों समाझ में के राइड दाउं फास्ट